हेलो स्टूडेंट्स, कंसर्न है cucet के रिगार्डिंग कि cucet के एप्लीकेशन फॉर्म आ नहीं रहे हैं, कब आएंगे, कब एग्जाम होता है, cucet कैसी होती है, क्या Admission process है, कितना मार्क्स लाना होता है, सिलेबस क्या पढ़ना होता है, कैसा एग्जाम होता है, भैया सारे का सारे डिटेल में डिस्कशन करेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में भी चर्चा करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो आपने देखा होगा कि cucet की वेबसाइट ऑलरेडी अपडेट हो चुकी है। ओके, जो न्यू वेबसाइट रिलीज हो चुकी है जो कि 2022 की वेबसाइट है। अब एप्लीकेशन फॉर्म कब आते हैं भैया cucet के? जनरली जो हमेशा जो एप्लीकेशन फॉर्म cucet के रिलीज होते हैं वो लास्ट वीक ऑफ फरवरी और फर्स्ट वीक ऑफ मार्च के अंदर रिलीज हो जाते हैं। तो अभी जो है आपके cucet के एप्लीकेशन फॉर्म एटलीस्ट इसी वीक या फिर अगले वीक के अंदर रिलीज हो सकते हैं। ठीक है, central university की बात कर रहा हूँ मैं, जिसके अंदर जो है बारह यूनिवर्सिटियाँ पार्टिसिपेट कर रही है, जो कि पहले भी पार्टिसिपेट कर रही थी। न्यू जो वेबसाइट अपडेट की गई है उसके अंदर ऐसा ही दिया गया है कि बारह सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ जो है पार्टिसिपेट कर रही है। और सो गाइस 2022 के रिगार्डिंग तो इसमें ज़्यादा कुछ अपडेट दिया नहीं गया है इसकी वेबसाइट पे। और इसमें जो बारह सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है, पहली है Assam university Silchar, then central university of Andhra Pradesh, उसके बाद में सी यू गुजरात है एंड सी यू हरियाणा है, सी यू जम्मू है, सी यू झारखंड है, सी यू कर्नाटका है, सी यू केरला है, सी यू पंजाब है, सी यू राजस्थान है और central university of South Bihar and central university of Tamil Nadu है। ओके, अब आपका एग्जाम कितने मार्क्स का होता है बच्चा? तो यार आपका जो है 400 मार्क्स का पेपर होगा। ओके, एनटीए का पेपर, एनटीए जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है वो आपकी एग्जाम कंडक्ट करेगी। अब 400 में से आपको कितने मार्क्स लाने हैं जिससे कि आपका जो एडमिशन सिक्योर हो जाए। ओके, सो जनरली जो सबसे ज़्यादा जो हाई जो कट ऑफ रहता है वो तो जो स्पेशली मैथमेटिक्स वाले वो तो छोड़ ही दो, उनका तो बहुत ही ज़्यादा रहता है। अब जो बीटेक वाले बच्चे हैं कि भैया जो है बीटेक कौन कौन सी यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है cucet के ज़रिए और कितना मार्क्स लाना पड़ता है। ओके, और एक ये क्वेश्चन था कि भैया कंप्यूटर साइंस कौन सी cucet में अवेलेबल है और वो कितना मार्क्स लाना पड़ता है। सो यार जो है ऑलमोस्ट यूनिवर्सिटी के अंदर बीटेक अवेलेबल होता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो cucet के थ्रू ही दे। जैसे कि अगर मैं बात करूँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान की, जो कि 2020 के अंदर जो है बीटेक सीएससी cucet के जरिए दे रहा था, लेकिन 2021 में उसने बीटेक सीएससी जो है बैन कर दिया cucet के जरिए। और जो है ये यूनिवर्सिटियाँ जितनी भी जीएफटीआई है यानी कि central university है, इनकी जो 50% जो सीटें होती है वो जोसा और सीएसएबी के थ्रू भरी जाती है, और जो 50% सीटें हैं वो cucet entrance test के द्वारा भरी जाती है। ओके, तो जो है जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान ने क्या किया, जो बीटेक की जो भी सीटें थी सीएससी वगैरह की, वो इस बार cucet के थ्रू नहीं दी थी 2021 के अंदर। उसने सारी सीटें जो है वो जोसा और सी एस ए बी के थ्रू ली थी। ओके, सो ये ज़रूरी नहीं है कि आपको जो है बीटेक सी एस सी मिल ही जाए अगर आप सी यू सी टी में बहुत अच्छा स्कोर करते हो तो। अगर मैं बात करूँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा की तो उसमें आप सी एस सी ले सकते हैं जो है उसके ज़रिए सी यू सी टी के मार्क्स के बेसिस पे। अगर मैं बात करूँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कर्नाटका की तो उसमें भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग जो है मिलता है आपको इसके अंदर बीटेक में सी ए जो सी यू सी टी के मार्क्स के बेसिस पे। अब रही बात कि आपको 200 में से जो सॉरी 400 में से कितना मार्क्स स्कोर करना चाहिए कि आपको यूजी वाले बच्चों के लिए बात कर रहा हूँ कि आपको जो है सी एस मिल सके सी यू हरियाणा के अंदर। ओके, सो यार कट ऑफ तो एटलीस्ट बहुत ज़्यादा जाता है, स्पेशली जनरल कैटेगरी के जो बच्चे हैं वो ट्राई करो कि 240 मार्क्स अगर आपके आ रहे हैं तो आपका मार्क्स जो है सेफ है, आपको जो सी यू हरियाणा के अंदर जो सी एस मिल जाएगा। अब बहुत सारे बच्चों का ये कंसर्न होगा कि भैया जो है हमारा टॉप कॉलेज कौन सा है, हमको कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए, सबसे अच्छा कॉलेज कौन सा है। ओके यार, तो अगर अपन यूजी कोर्सेज के लिए वैसे तो सारे कॉलेज ही अच्छे होते हैं, लेकिन डेस्टिनेशन के हिसाब से अगर अपन बात करें तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा बड़ा ही औसम कॉलेज है, रियली नाइस इट की लोकेशन बड़ी अच्छी है, ग्रोइंग बहुत अच्छी है इतने सालों से जैसे मैं देखता आ रहा हूँ। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान बहुत ही अच्छा कॉलेज है, इतने भी इतने साल जो सारी जो एग्जाम वगैरह सारा का सारा सी यू राजस्थान ही देखता था। पंजाब भी अच्छे हैं लेकिन इसके अंदर यूजी के लिए कोर्सेस नहीं है, पीजी के लिए है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात भी अच्छा है। ओके, और भी सारे के सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ अच्छे हैं जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के कॉलेज में अंडर में चलते हैं। प्लेसमेंट होता है, ठीक ठाक होता है। ओके, प्राइवेट जितना तो नहीं हो पाता। ओके, लेकिन हाँ एटलीस्ट आप मान सकते हो चार से पाँच लाख का एवरेज पैकेज, सॉरी तीन से चार लाख का एवरेज पैकेज रहता है जो कि कम नहीं है। ओके, रही बात आपके एडमिशन का, मैंने आपको बता ही दिया। एनटीए का टेस्ट होगा, 400 मार्क्स का टेस्ट होगा, उसके अंदर बहुत अच्छा मार्क्स आपको स्कोर करना है। जो है आपका सेंटर्स हर इस डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल है, ऑलमोस्ट इंडिया में दो से तीन सेंटर्स आपको मिल जाएंगे। और भी अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई अगर क्वेरी हो तो आप मुझे बता सकते हैं। एटलीस्ट अगले मतलब फरवरी के अंदर ही आपका जो है फॉर्म आ जाना चाहिए अगले वीक तक। जनरली मार्च में आता है लेकिन इस बार आ सकता है। आपकी जो एग्ज़ाम है हमेशा तो मई में होते हैं, तो इस बार भी मई में ही होंगे। ओके, और लास्ट वीक ऑफ अप्रैल में भी हो जाते हैं कभी-कभी, लेकिन एटलीस्ट इस बार तो जो है सी बी एस ई का एग्ज़ाम है लास्ट वीक ऑफ अप्रैल में, तो आप मई में मान सकते हो, last week second week of May या फिर लास्ट वीक ऑफ मई में सी यू सी टी के आपके एग्ज़ाम हो सकते हैं। जो एन टी ए का काम इतना ही है कि आपका रिजल्ट निकाल के आपको दे देंगे, फिर आपको इंडिविजुअल जो है हर कॉलेज में जिसमें भी आपका इंटरेस्ट हो आप उसमें जाके अप्लाई कर सकते हो कि मेरे को एडमिशन चाहिए, मेरे को एडमिशन चाहिए। फिर जो है उसके कट ऑफ के बेसिस पे आपको एडमिशन मिलता है, लेकिन एडमिशन इतना आसान नहीं है। अभी ये एक क्वेश्चन है कि भैया जो है आ, क्या डी यू भी सी यू सी टी में पार्टिसिपेट करेगी, क्या अलीगढ़ भी पार्टिसिपेट करेगी जो central university common entrance test है।
सो यार अभी तक जो आंसर है वो नो है। अब आगे देखते हैं करता है या फिर नहीं करता है, जो भी आगे देखा जाएगा। जो क्योंकि बहुत सारे बच्चों को क्या होता है, हर जगह एग्ज़ाम देना जाना पड़ता है। जैसे कि जामिया का अगर एग्ज़ाम होता है तो जामिया के वहीं पे होता है सेंटर्स में, डीयू का एग्ज़ाम देने जाना पड़ता है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का, जेएनयू का, तो सबका अलग अलग सिस्टम है उनका। तो ये कहा जा रहा था कि जैसे कि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटीज एक ही एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है, वैसे सभी के लिए एक ही एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिया जाए ताकि बच्चों को जो है ज़्यादा परेशानी ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्म ना भरने पड़े और ज़्यादा से ज़्यादा पैसे ना लगे। ओके सो यार ऐसा हो सकता है, लेकिन अभी तक इसके लिए कोई पक्की जानकारी अवेलेबल है नहीं कि वो पार्टिसिपेट करेगी या फिर नहीं करेगी। ऑल काउंसलिंग तक जो है आपको इसके ऊपर इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो। ओके, और आप जस्ट हमारी स्पेशल सर्विसेज भी ले सकते हैं, जस्ट लाइक उसके अंदर आपको कुछ नहीं करना पड़ता, ठीक है, सारा का सारा सिस्टम हम ही करेंगे, ठीक है students. Okay, thank you, thank you so much. नीचे WhatsApp Number भी दिया गया है, और आपको अगर अपना करियर चुनने में कोई अगर प्रॉब्लम आ रही है कि आपको कौन कौन से एग्जाम देने हैं, बेस्ट एग्जाम्स देने हैं, अगर आप ट्वेल्थ क्लास में हैं तो एक नीचे गूगल फॉर्म दिया गया है, उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जो भी एक्सपर्ट्स स्टूडेंट्स है, स्पेशली CUCET, आईसर, जो भी आईआईटी से, IIST से, एनआईटी से, ट्रिपल IT से, आपको डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर लेंगे। ओके, कॉल कर लेंगे, आपको सारा सब कुछ समझा देंगे, ठीक है students. Okay, thank you, bye bye, take care. अपने छोटों से प्यार करिए, बड़ों का सम्मान करिए। धन्यवाद।